दोस्तों आज हम गेहूं से दलिया बनाएंगे, घर पर बनाएंगे मिक्सी में। और उसके लिए मैंने गेहूं लिए हैं, आप देख सकते हैं नीट एंड क्लीन गेहूं है, अच्छे से साफ़ करके लिए है मैंने। अभी इनको हमें मिक्सर में पीसना है, पीसना है मतलब थोड़ा सा तोड़ना है। और नीचे लिया है मैंने एक प्लास्टिक, आप चाहे तो एक कपड़ा ले सकते हैं, नहीं तो बड़ा साइज़ का कोई बर्तन ले सकते हैं। एक मिक्सर जार ले लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर गेहूं डालेंगे। बहुत ज़्यादा गेहूं एक साथ पीसने के लिए नहीं लेंगे, थोड़ा थोड़ा गेहूं लेंगे। देखिए, और अभी हम थोड़ा सा चला कर लाएंगे।
दस बारह सेकंड के लिए चलाएंगे और रुक रुक कर चलाएंगे, बिल्कुल कंटिन्यूअसली नहीं चलाएंगे, नहीं तो ज़्यादा पाउडर बन जाएगा। तो चलिए थोड़ी देर के लिए चला कर लाते हैं।
देखिए दोस्तों, दस बारह सेकंड के लिए मैंने चलाया है, ज़्यादा टूटा नहीं है, फिर भी देख लेते हैं छान कर कितना हुआ है। और इसको छानने के लिए मैंने लिया है ये देखिए, जो स्टीम करते हैं हम, स्टीम करने वाला प्लेट, ये सबके घर में बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है, तो आज हम इसी का इस्तेमाल करेंगे। नहीं तो आपके पास अगर बड़े छेद वाली कोई छलनी हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, इसका इस्तेमाल करके मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था दलिया बनाना, तो आज मैं ये स्टीमिंग प्लेट का यूज़ करूँगी क्योंकि ये सबके घर में बड़ी आसानी से मिल जाती है। तो चलिए, जो हमने गेहूँ पीस कर रखा है, मतलब तोड़ कर रखा है, छान लेते हैं, कितना निकलता है देखते हैं। ये देखिए, दलिया गिरना शुरू हो गया है और
अभी तो बहुत ही कम दलिया मिले हैं, आप देख सकते हैं। इसका मतलब हमें और थोड़ी देर ज़्यादा चलाना पड़ेगा,
थोड़ा सा और ज़्यादा तोड़ना पड़ेगा। तो चलिए फिर से मैं घुमा कर लाती हूँ। इस बार थोड़ा सा ज़्यादा घुमाएंगे, पंद्रह सोलह सेकंड के लिए। देखिए दोस्तों, मैंने थोड़ा ज़्यादा चलाया है और थोड़ा ज़्यादा टूटे हुए हैं, अभी छान लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम सारे गेहूँ को तोड़ लेंगे और ऐसे छान लेंगे। ये क्वांटिटी अच्छी है,
अच्छी क्वांटिटी में दलिया निकले हैं। तो इसी तरह से हम बाकी सारे गेहूं को ऐसे तोड़कर छान लेंगे।
जैसे जैसे पीसते जाएंगे वैसे वैसे हम साबुत गेहूँ भी ऐड करते जाएंगे इस तरह से। तो चलिए इसी तरह से सारे गेहूँ को पीस लेते हैं और छान लेते हैं। तो ये मेरा लास्ट बैच है, बिल्कुल लास्ट वाला, छान लेते हैं।
अभी देखिए ये जितना रह गया है ये इसमें साबुत गेहूँ बहुत ही कम है, दो चार साबुत गेहूँ है। तो जो भी दो चार साबुत गेहूँ मुझे मिलेंगे वो मैं निकाल के अलग कर दूँगी या फेंक दूँगी, और बाकी सारे गेहूँ टूटे हुए हैं। आप देख सकते हैं इसमें साबुत गेहूँ नहीं है, देखिए सारे टूटे हुए हैं। तो इतना मैं डाल दूँगी इसी दलिए के अंदर। ये देखिए इनको अलग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी ये जो मिक्सचर हमें मिला है इसमें आटा और सूजी भी है, तो आटा और सूजी को हमें अलग करना है। तो अलग करने के लिए हमें फिर से इसको छानना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं एक बर्तन में ले ले रही हूँ पहले। अभी इसी प्लास्टिक के ऊपर हम फिर से छान लेंगे और उसके लिए मैंने ली है ये आटे की छलनी, आप देख सकते हैं। और ये मोटी वाली छलनी है जिसके अंदर से सूजी भी गिर जाती है, तो इसके मदद से हम छान लेते हैं।
तो हमें बिल्कुल नीट एंड क्लीन dalia मिल जाएगा।
अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल साफ़ है, इसमें बिल्कुल भी आटा नहीं है और सूजी भी नहीं है।
तो हमें बिल्कुल नीट एंड क्लीन dalia मिल गया है।
अभी इसी प्रोसेस में हम बाकी सारे मिक्सचर को भी छान लेंगे और ऐसे नीट एंड क्लीन dalia निकाल लेंगे। चलिए फिर बाकी का भी कर लेते हैं। देखिए दोस्तों सारे dalia को मैंने छान लिया है और नीट एंड क्लीन dalia निकाल लिए है मैंने। और इसके नीचे ये जो निकले हैं इसमें आटा और सूजी दोनों हैं। आप चाहे तो बारीक वाली आटा छलनी से इसको छान कर आटा और सूजी को अलग कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं आप। इसका शीरा बना सकते हैं, बच्चों के सेरेलैक में डाल सकते हैं। मैं तो अपनी बच्ची के सेरेलैक में डालने वाली हूँ। तो जो भी हो, अगर घर में गेहूँ हो तो बाहर से dalia खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर पर आराम से बना लीजिए इस प्रोसेस को फॉलो करके। और ये dalia बिल्कुल बाज़ार के dalia जैसे ही है, बिल्कुल सेम है, सेम टेक्सचर, सेम स्वाद, सब कुछ सेम है, कुछ भी फ़र्क नहीं है, इसलिए टेंशन वाली कोई बात नहीं है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए यहाँ तक ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए सेफ रहे।